Hello everyone, welcome back to another video. I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी ज़िंदगी में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं verna के कुछ और हिडन फीचर्स के बारे में। कुछ और मैंने इसलिए बोला कि भाई इससे पहले ना मैंने दो पार्ट्स बना रखे हैं, अगर अभी तक आपने वो नहीं देखे हैं तो आप वो भी देख सकते हैं चैनल पे। वो मैंने बहुत पहले बनाए थे, मतलब एक दो महीने पहले। तो आज मैंने सोचा क्यों ना थर्ड पार्ट भी बनाया जाए हिडन फीचर्स के बारे में। इसमें भी भाई चार से पाँच में हिडन फीचर्स मैं आपको बताऊंगा, जो जो मैं डिस्कवर करता हूँ, इसलिए मैं वो बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो यार अंदर चलते हैं, क्योंकि मोस्टली <laughs> जो आज हिडन फीचर्स होने वाले हैं ना वो अंदर से ही समझाने वाले हैं। तो जो सबसे पहला हिडन फीचर है ना, जैसे आपको पता है कि अभी जैसे बीस से ऊपर जाएगी टू टू करने लग जाती है, और इधर सीट बेल्ट का साइन बनाता है। और मोस्टली कार्स में ना आपने देखा होगा इधर सीट बेल्ट का साइन नहीं बनाता होगा, और इधर भाई बैठा है, अभी देख लो इधर सीट बेल्ट का साइन बना आ रहा है। अभी इधर जैसे ऑब्वियसली बात है, जैसे बेल्ट पहन लेगा भाई, एक बार बेल्ट पहनना, और मैं भी अब बेल्ट पहन लेता हूँ, तो इधर से भी हट जाएगा साइन और इधर से भी हट ही जाएगा। ये देखो अभी जैसे भाई ने देखो बेल्ट पहन लिया, इधर से साइन हट चुका है और इधर से भी अब हट ही जाएगा जब मैं पहन लूंगा। तो मतलब कि मैंने यही बताना था आपको कि इसमें ना मतलब इधर भी साइन बनाता है, मतलब पैसेंजर साइड भी जो बेल्ट वगैरह का साइन आता है, मतलब मोस्ट कार्स में मतलब नहीं होता। जैसे hyundai की अब क्रेटा की बात कर लो, उसमें ऐसा साइन नहीं बनाता जैसे मेरे दोस्त के पास है। तो मैं सोचा ये भी एक बार बता दूं आपको, ये मतलब बड़ी यूनिक सी चीज़ है जो कि इधर बनी आती है। चलो यार भाई तो चल गया, और बड़ा ऑकवर्ड सा हो गया था, ये जिम जा रहा था, मैं कहा यार एक बार बैठ जाएगा भाई, क्योंकि मेरे साथ कोई था नहीं और मुझे ये चीज़ बतानी थी आपको। और ये ना मैंने बहुत पहले नोट करी थी, मैं पहले सोचता इधर क्यों बनाता है, फिर मैं देखा इधर भी बनाता है, फिर मुझे रियलाइज हुआ ये पैसेंजर साइड का बनाता है भाई सीट बेल्ट का साइन, जो कि मुझे अच्छी चीज़ लगी। मतलब छोटी सी चीज़ है बट ठीक है यार, जो है वो है। अब ना एक बार मैं कार रोकता हूँ फिर बात करता हूँ। अब जो नेक्स्ट हिडन चीज़ है ना, वैसे बहुत लोगों को पता ही होगा, बट जैसे जो न्यू बायर होते हैं, जैसे मेरे भाई ने अभी verna sx बाय करी थी, उसे नहीं पता था, इसके लिए मुझे उतरना पड़ेगा। पहले ना कार के चेसी नंबर कहीं और लिखे आते थे, बट अब ना कार का जो चेसी नंबर होता है ना भाई, वो इधर लिखा आता है। ये देखो, मतलब कि मैं अब दिखाऊंगा तो क्या ही, मतलब जैसे कभी भी ज़रूरत पड़ जाती है, मोस्टली तो ज़रूरत तभी पड़ती है जब हमने कार का नंबर नंबर लेना होता है, नया नंबर। आज मेरे भाई का ही कॉल आया था, वो verna जो उसने sx लिया पेट्रोल वाले का, कि भाई मैं नंबर लेने आ रखा हूँ, आप बता दो तो कि चेसी नंबर कहाँ पे होता है। तो मैं सोचा यार ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा जो नई नई कार बाय कर रहे हैं, तो भाई चेसी नंबर ना आपको सीट पीछे करनी है, ये चकन है, इसके नीचे आपका चेसी नंबर वगैरह होता है, उससे आप पेपर रख के मतलब जैसे भी आपको ट्रेस करना है आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं भाई थर्ड हिडन फीचर की, जो कि बहुत ही अमेजिंग है। अब जो हिडन फीचर होने वाले हैं ना आगे के दो तीन, वो सारे भाई एम आई डी पे होने वाले हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ एम आई डी के बारे में कि भाई इसमें क्या खासियत है। मतलब कि इस प्राइस रेंज में जो जो फीचर हमें ऑफर करती है ना verna, वो बहुत ही अमेजिंग है। तो सबसे पहले ना मैं आपको दिखाता हूँ भाई स्मार्ट ट्रंक के बारे में। मतलब कि ना स्मार्ट ट्रंक आपको पता है कि क्या होता है कि पीछे जाते हैं पांच बीप करती है वो खुल जाती है। कहीं कहीं बार ना वो बहुत ही इरिटेटिंग सा लगता है यार, मतलब बहुत लोगों को लगता है, मुझे भी कहीं कहीं बार लगता है, और कहीं कहीं बार ऑब्वियसली बात है भाई कन्वीनियंट भी लगता है। तो वो भी आप ऑफ कर सकते हैं भाई अपनी स्मार्ट ट्रंक को, जिन जिनको नहीं पता वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब इधर ना आपको दिख रहा होगा लाइट्स, डोर, कन्वीनियंस वगैरह। डोर में आप गए, ओके दबाते हैं, मतलब इधर से आप ओके दबाओगे तो आप अंदर की साइड चल जाओगे, मतलब आपको ओके ही दबाना है मेनली। फिर ऑटो लॉक लिखा है, ऑटो अनलॉक लिखा है, अब ये स्मार्ट ट्रंक लिखा है। अब इधर से आप ऑफ कर दो इसे और बैक चल जाओ, बस। अब ये सेटिंग्स आपकी सेव हो जाएगी। अब मैं फिर से डोर पे जाता हूँ, ये देखना स्मार्ट ट्रंक पे टिक नहीं है। तो ऐसे ना आप स्मार्ट ट्रंक को ऑफ भी कर सकते हैं। और जो एम आई डी के फीचर्स है ना मोस्टली भाई एस एक्स में भी अवेलेबल है, क्योंकि एस एक्स और एस एक्स ऑप्शनल की ना एम आई डी लगभग सेम ही है, बस इसमें टी पी एम एस वगैरह होता है, उसमें नहीं होता। तो यस, ये वाले जो फीचर्स हैं ना ये एस एक्स में भी आ जाते हैं, तो आप खुद ही देख लो इस प्राइस रेंज में भाई ऐसे ऐसे फीचर्स हमें मिल जाते हैं। अब ये ऑटो लॉक के बारे में भी आपको बता देता हूँ, इनेबल ऑन स्पीड, जब कार तेजी से जाएगी भाई आपके कार ना अपने आप लॉक हो जाते हैं, जो नॉर्मल सी चीज़ है वो आप ऑफ भी कर सकते हैं। एक ये भी आपको पता चल गया होगा, इधर से आप ऑफ कर सकते हैं। तो यस, ये मुझे बहुत ही कन्वीनियंट लगा कि भाई स्मार्ट ट्रंक से ना कभी कभी बंदा तंग हो ही जाता है, वैसे मैं तो नहीं होता इतना, तो मैं इसलिए ऑन ही कर देता हूँ। अब मैं बैक जाऊंगा। अब नेक्स्ट हिडन फीचर के बारे में बात करें ना यार, जैसे मान लो आपको लेन वगैरह चेंज करनी होती है तो हम ना ऐसे ऊपर इंडिकेटर कर देते हैं। अब ये देखो तीन चार सेकंड चलता है, इसकी भी ना आप टाइमिंग्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। इधर आपको लाइट्स का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसमें मैं ओके दबाऊंगा, वन टच इंडिकेटर जो है सबसे ऊपर वाला है ना, इधर जाऊंगा मैं, और इसमें ना आप देख सकते हैं three flashes, five flashes, seven flashes. अब एक बार ना मैं ऑफ कर देता हूँ इसे, ठीक है। अब मैं बैक करता हूँ, हो जा बैक बैक। अब देखता हूँ, ये देखो एक ही बार होएगा, मैंने ऊपर करा ना <laughs> एक ही बार हो रहा है बस। अब मैं वैसे वही आपको वही बता रहा हूँ कि इससे आप चेंज कर सकते हैं। जैसे मेरा थ्री फ्लैशेस पे था, अब मैं फाइव फ्लैशेस पे कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं बैक जाता हूँ, बैक, अब ये देखो पांच बार होएगा ये। मतलब ये भी यार, मतलब कि <laughs> जो कन्वीनियंसी के ऊपर बात आ जाती है ना, ये भी मुझे बहुत ही बढ़िया चीज़ लगती है। अब इसके नीचे ना वही है यार, हेडलैम्प डिले, मतलब कि जैसे हम कार वगैरह ऑफ करते हैं तो ना लाइट वगैरह जली रहती है। अब मैं इसे ऑफ कर देता हूँ, जैसे अब मैं बैक कर देता हूँ, वैसे कार में बंद कर देता हूँ, ये देखो साथ के साथ बंद होगी, ठीक है। अब मैं कार ऑन करता हूँ, ए हे एफ एम, और इस एक बार ना इसे ऑन कर देता हूँ तो आप समझ जाओगे इसका क्या फीचर है क्या नहीं। अब ये ऑन है, अब बैक करके इसे मैं कर देता हूँ ऑफ। तो अब देखो हेडलैम्प्स वगैरह ना जले जा रहे हैं। अब ये ना तभी बंद होंगे जैसे मैं लॉक कर दूंगा, उसके पाँच दस सेकंड बाद ये बंद हो जाते हैं। ये भी मतलब अच्छा फीचर है, बट मैं तो ये ऑन ही रखता हूँ, थोड़ा प्रीमियम सा फीचर लगता है। फिर से एफ एम। तो यस, ये दो तीन फीचर जो मैंने आपको बताया ना यार, मतलब कि बहुत ही कन्वीनियंट लगते हैं। अब आप इसे एम आई डी को और एक्सप्लोर करोगे ना, और अच्छे अच्छे फीचर्स मिलेंगे आपको। बट जो जो मेरे फेवरेट है ना, और जो जो हमें काम आते हैं, मतलब कि स्मार्ट ट्रंक वगैरह ना जरूरी नहीं है सबको ही पसंद आए, इरिटेट हो ही जाता है बंदा। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि स्मार्ट ट्रंक वगैरह ना आप ऑफ वगैरह कर सकते हैं ईजिली। और इंडिकेटर वगैरह भी बहुत ही यूजफुल रहते हैं यार, कि पांच फ्लैश करनी है, सात फ्लैश करनी है, तो इसलिए मैंने आपको ये बताया। वो ये हेडलैम्प्स वाला तो इतना मैटर नहीं करता, कार बंद होती है हो गए तो ठीक है, थोड़ी देर बाद हो जाते हैं तो भी ठीक है, मतलब प्रीमियम फीचर लगता है, इसलिए मैं तो ऑन ही रखता हूँ।
एंड यार नेक्स्ट फीचर की बात करें ना, अब देखो जैसे अब एम आई डी की बात चल रही है तो मैं आपको बताता हूँ, जैसे सर्विस इंटरवल है, ये मैंने ना जान के ऑफ कर रखा है क्योंकि यार मुझे पता है मेरी सर्विस कब होनी है कार की कब नहीं, बट आप ये भी ऑन कर सकते हैं। वैसे नौ हज़ार से दस हज़ार के बीच में जो सेकंड सर्विस है वो हो जाती है, और पहली सर्विस तो वही जो रेगुलर चेकअप होता है वो वन थाउजेंड पे होती है। तो मेरी बस अब मैं करवाने ही वाला हूँ नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे मैं करा लूँगा, क्योंकि उसके बाद मेरे ट्रिप पे जाना है, वो सब तो देखो अपने ऊपर होता है, इसलिए मैंने ऑफ ही कर रखा है। ऐसा चाहिए मुझे बेकार ही चीज़ लगती है सर्विस इंटरवल पे, हमने क्या ही करना क्या ही नहीं। और इसके अलावा और भी थोड़े बहुत और फीचर्स हैं इसकी एम आई डी में, बट वो ये आप खुद एक्सप्लोर करोगे ना आपको समझ आ जाएंगे। जो जो मेरे फेवरेट थे और जो जो मुझे यूजफुल लगे, मेन बात तो वही आ जाती है यूसेज पे, वो मैंने इस वीडियो में कवर करे हैं एम आई डी के ऊपर तो। एंड इस वीडियो को ना मैं भाई बिल्कुल ही शॉर्ट एंड सिंपल रखूंगा, जो जो हिडन फीचर्स थे वो मैंने बिल्कुल ही आपको पॉइंट टू पॉइंट बताए हैं। आई होप आपको समझ आ चुके हो ये हिडन फीचर्स। और अगर इसके अलावा आपको और कोई हिडन फीचर्स पता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जैसे थर्ड पार्ट था, अब इसके अलावा मुझे नहीं लगता मैं और कोई वीडियो बनाऊंगा हिडन फीचर्स के बारे में, अनलेस मुझे तीन चार और पता चले हो। जैसे इस वीडियो में भी मैंने मैक्सिमम चार से पांच ही हिडन फीचर्स कवर करे हैं, क्योंकि इससे पहले जैसे मैंने आपको कहा दो पार्ट मैंने बना रखे हैं, उसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह भी मिल जाएगा, नहीं तो आई बटन में भी मिल जाएगा। बट यस, कमेंट्स करना मत भूलना आपको ये वीडियो कैसी लगी है, और इसके अलावा आपको कोई हिडन फीचर पता है तो आप वो भी बता सकते हैं। एंड भाई कमेंट्स में ना हिडन फीचर वाली वीडियो में ये जरूर आता है कि ये वाला फीचर तो हमें पता था, कुछ नया बताओ, ये बताओ, वो बताओ। भाई हिडन फीचर में ना यही होता है भाई, बहुतों को पता होता है यार, बट वही बात है ना, बहुतों को नहीं भी पता होता। जैसे मुझे कोई नई नई डिस्कवरी लगती है तो मैं बता देता हूँ आपको वीडियो में। फाइनली इस वीडियो को ना हम यहीं पे कंक्लूड करते हैं, और मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और अगर अभी तक आप इस वीडियो में बने हुए हैं तो प्लीज यार चैनल को SUBSCRIBE भी कर देना। मैं आप सबको मिलता हूँ फाइनली नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.